dainik sathi के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। बुधवार को रेवाड़ी से लेकर गुरुग्राम तक गो तस्करों का आतंक देखने को मिला। जी हां, गुरुग्राम में गो तस्करों व गो रक्षकों के बीच में जबरदस्त मुठभेड़ हो गई और मुठभेड़ इतनी खतरनाक थी कि गो तस्करों ने गोरक्षकों पर जानलेवा हमला कर दिया, जिसमें कई गोरक्षक गंभीर रूप से घायल हो गए। तो वहीं बोलेरो गाड़ी भी पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है। जी हां, आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से गाड़ी क्षतिग्रस्त है। हालांकि गोरक्षकों ने अपनी जान पर खेलकर 3 गो तस्करों को काबू किया। वहीं रेवाड़ी में दिल्ली जयपुर हाईवे पर कापड़ीवास के पास गोरक्षकों ने अपनी जान पर खेलकर 20 गोवंश को मुक्त कराया। तो अब खबर पर बढ़ते हैं आगे। जी हां, बुधवार को धारूहेड़ा निवासी बजरंग दल के सदस्य अश्वनी सेन को सूचना मिली कि एक बंद गाड़ी में जयपुर की तरफ से दिल्ली की ओर गोकशी के लिए मेवात ले जाया जा रहा है। और इसके बाद अश्वनी ने अन्य साथियों के साथ मिलकर कापड़ीवास के नजदीक पहुंचे तो जयपुर की तरफ से एक बंद कंटेनर की गाड़ी को आते हुए देखा और फिर जब इस बंद कंटेनर का पीछा किया गया तो चालक ने गाड़ी को और तेज कर दिया और इतना ही नहीं, गोरक्षकों की गाड़ी पर पत्थरों से हमला भी किया गया। बंद कंटेनर गाड़ी का टायर फट गया। इसके चलते गो तस्कर गाड़ी छोड़कर मौके से फरार हो गए। जब बंद कंटेनर को खोलकर जांच की गई तो उसमें 10 गोवंश मृत पाए गए। वहीं 20 गोवंश को गौशाला भेज दिया गया है। और आपको बता दें कि मौके पर पुलिस भी पहुंची। पुलिस ने कंटेनर को कब्जे में लेकर अश्वनी की शिकायत पर पशु क्रूरता अधिनियम सही हरियाणा गोवंश संरक्षण का गोवर्धन अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज कर गो तस्करों की तलाश शुरू कर दी है। लेकिन सवाल है कि आखिर गोरक्षक अपनी जान पर खेलकर गोवंश को बचाते हैं, लेकिन पुलिस क्या करती रहती है? तो आखिर पुलिस को सूचना क्यों नहीं मिल पाती? जो काम पुलिस का होना चाहिए था उस काम को अंजाम गोरक्षक दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पुलिस के लिए भी सोचने का विषय है।
आज कितने गो तस्कर पकड़े हैं और कितनी गायों को रेस्क्यू कराया है?
ये 4 से 5 गाय थी जो गो तस्कर पिकअप गाड़ी में लेके जा रहे थे, जिन्होंने एक हमारी गाड़ी डाला तोड़ दिया, एक हमारी बलेरो के शीशे वीसे फोड़ दिए सारे, और एक स्विफ्ट गाड़ी भी तोड़ दी। हमारे गोरक्षक साथी जो भोकड़ है खोड़ से, उनको चोट भी लगी है काफी, और हमारी गाड़ी भी बिल्कुल टूट गई, टायर वायर सब फट गए।
कहाँ से पीछा कर रहे थे आप लोग?
हम पूरे गुरुग्राम में सेक्टर 56 से पीछा कर रहे थे, फिर ये भोरनसी के क्षेत्र में आके और पलवल के साइड भगने लगे। जब काबू किए, 3 गो तस्कर मौके पर काबू कर लिए गए हैं और 3 से 4 गो तस्कर भागने में कामयाब हुए हैं।
कितनी गाय रेस्क्यू कराई है इनसे?
अभी 3 से 4 गाय रेस्क्यू कराई है, जो एक गाय अभी बरामद कर ली है जो रोड पे फेंक दी थी इन्होंने, गाड़ी चलाते वक्त रोड पे फेंकती जा रहे थे, और 2 गाय हमने अभी ढूंढ ली है।
तो घायल कैसे हुए हैं आप लोगों की गाड़ियाँ कैसे क्षतिग्रस्त हुई हैं?
हमारी गाड़ियां उन्होंने टक्कर मारी है, टक्कर मारने के बाद उन्होंने पथराव भी किया है, गोली भी चलाई है, और उससे हमारी गाड़ी बिल्कुल क्षतिग्रस्त हो गई है, जिससे बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ है।
जो तीनों गो तस्कर पकड़े हैं उनकी क्या पहचान पता चली है?
तीनों गो तस्कर पकड़े हैं, वो मेवात के हैं और तीनों पे आपराधिक मुकदमे दर्ज हैं और जो गो तस्करी के लंबे समय से कार्य कर रहे हैं।
कहाँ से ये गाय ला रहे थे, क्या सूचना मिली थी आप लोगों को?
ये जो गुरुग्राम में बेसहारा गोवंश ढूंढते हैं, इनको पकड़कर ये ले जाकर मेवात में गोकशी करते हैं, जिनके लिए हम हमारी टीम बजरंग दल की और सभी टीमें भिवाड़ी से, पलवल से, सभी मोहम्मदपुर टीम, सभी टीमें लगकर और इनको काबू किया है।